Hey guys welcome back to my channel. तो फाइनली आज हम बात करेंगे Realme C2 device and March update के बारे में। बट एक्चुअल में मेरे पास कोई भी अभी ऑफिशियल चीज़ें नहीं है आप सभी को बताने के लिए, सब कुछ एक्सपेक्टेड होने वाला है तो इसे सीरियस मत लेना। बट हाँ, बहुत ज़्यादा चांसेस है जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो सब चीज़ें जो है Realme C2 के साथ हो सकती है। सो इस वीडियो में बात करेंगे Realme C2 में क्या क्या चेंजेस मिलेंगे मार्च अपडेट के साथ और मार्च अपडेट Realme C2 में कब तक रोल आउट हो जाएगा वो भी बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम है उदय, आप देख रहे हो UMK Tech. Make sure channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ही जाना, आपको जो है मेरे चैनल पे जो है ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस डेली मिलती रहेंगी। गाइज Realme C2 की कंडीशन बहुत ही बुरी चल रही है। फिलहाल जो अपडेट C2 में रोल आउट हो रहा है वो दो महीने में एक अपडेट रोल आउट हो रहा है। एंड C2 में जो लास्ट अपडेट रोल आउट हुई थी अट्ठाईस एक दो हज़ार बीस को रोल आउट हुई थी, वर्जन था एट डॉट ट्वेंटी थ्री एंड मतलब ये अपडेट जनवरी में रोल आउट हुई थी और फरवरी का अपडेट C2 के लिए स्किप हो गया। फरवरी में C2 में कोई भी अपडेट रोल आउट नहीं हुआ और अभी मार्च स्टार्ट हो चुका है, तो ऑब्वियसली आपको C2 में जो है मार्च का अपडेट मिल जाएगा। I know आप Realme C2 में न्यू अपडेट का बहुत ज़्यादा टाइम से वेट कर रहे हो एंड ये सब टोटल सीन के लिए मैंने एक फरवरी में स्पेशल वीडियो बनाई थी जिसमें आप सभी को रीज़न बताया था अपडेट क्यों स्किप हो रहा है। बहुत से यूजर्स को भाई पहले पता नहीं था कि अपडेट क्यों नहीं मिल रहा, तब जाके पता चला। तो उस वीडियो में लगभग सभी के क्वेश्चन के आंसर मिल गए थे एंड मैंने रीज़न भी बताया था अपडेट क्यों रोल आउट नहीं हो रहा है और अपडेट कब रोल आउट होगा, वो सब चीज़ें जो है मैंने उस वीडियो में बता दी थी। एनीवेज बात कर लेते हैं Realme C2 में मार्च अपडेट के साथ क्या खास मिल जाएगा। फर्स्ट आप सभी को इस अपडेट में हाईलाइट चेंज मिल सकता है वो वाईफाई ऑप्शन। तो गाइज आपको मार्च अपडेट में जो है वो वाईफाई ऑप्शन का Support मिल सकता है एंड ऑफिशियली इसी महीने में वो वाईफाई ऑप्शन का अपडेट Realme C2 में रोल आउट होने वाला है। तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि जो अपडेट C2 में अभी रोल आउट होगी उसमें आपको वो वाईफाई ऑप्शन का Support मिल जाएगा। एंड प्लस आपको Realme C2 में मार्च अपडेट के साथ सिक्योरिटी पैच लेवल जो है मार्च का मिल जाएगा, जो हर अपडेट के साथ मिलता है। फिलहाल जो है Realme C2 में एट डॉट ट्वेंटी थ्री के साथ जनवरी का सिक्योरिटी पैच लेवल रन कर रहा है, जो पिछली अपडेट के साथ मिल गया था। एंड इस बार जब अपडेट C2 में रोल आउट होगी तो उसमें आपको मार्च सिक्योरिटी पैच लेवल का Support मिलेगा। तो ये हर अपडेट के साथ मिलता है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है, आपको मार्च अपडेट के साथ सिक्योरिटी पैच लेवल मार्च का मिल जाएगा। एंड गाइस Realme C2 में स्वाइप अप गेस्चर पहले से ही है, जो लेफ्ट एंड राइट से स्वाइप करते हैं वो वाले गेस्चर की बात कर रहा हूँ। अगर वो आपके डिवाइस में पहले से ही है तो फिर कोई बात नहीं, बट अगर वो फ्यूचर आपके डिवाइस में नहीं है तो इस बार जो है आपके Realme C2 में मार्च अपडेट के साथ वो मिल सकता है। काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। हाल ही में जो है Realme U1 and 1 में जो न्यू अपडेट रोल आउट हुई है फरवरी की, ऑफिशियली स्वाइप अप गेस्चर का अपडेट मिला है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं कि ओल्ड डिवाइस में सभी को जो है स्वाइप अप गेस्चर का अपडेट मिले, like Realme C2, C1, उसके बाद Realme 2 एंड शायद Realme 3 and 3i में भी स्वाइप अप गेस्चर का अपडेट नहीं है। तो बोथ साइड गेस्चर इस बार न्यू अपडेट में मिल सकता है, इसके बहुत ज़्यादा चांसेस है। एंड काफ़ी टाइम से जो है बहुत यूज़र, बहुत से ज़्यादा बहुत यूज़र स्वाइप अप गेस्चर का वेट कर रहे हैं, तो इस अपडेट के साथ आप सभी को मिल सकता है। तो वेट करते हैं क्या होता है मार्च अपडेट के साथ एंड कौन कौन से डिवाइस में ऑफिशियली बोथ साइड गेस्चर का फ्यूचर मिलता है। एंड लास्ट में Realme C2 में मार्च अपडेट के साथ बग फिक्स हो सकता है।
जो हर बार होता है भाई, जनवरी अपडेट के साथ भी कुछ बग फिक्स हुआ है एंड मार्च अपडेट के साथ भी बग फिक्स हो जाएगा। मे बी चांसेस है कि आपको कुछ और चेंजेस मिल जाए। सभी चेंजेस बता पाना बहुत मुश्किल होता है भैया। जो चेंजेस मैंने आपको अभी बताए हैं वो आधे से ज़्यादा चेंजेस बताए हैं, तो ये सब चीज़ें आपको मिल सकती है मार्च अपडेट के साथ। एंड बात कर ले Realme C2 में मार्च अपडेट कब तक मिल जाएगा, तो मार्च अपडेट मार्च के सेकंड वीक से जो है मिलना स्टार्ट हो सकता है। अभी फिलहाल फर्स्ट वीक खत्म हो चुका है एंड सेकंड वीक स्टार्ट हो चुका है, तो सेकंड वीक में जो है Realme C2 में कभी भी अपडेट रोल आउट हो सकता है। एंड गलती से अगर मार्च के लास्ट वीक में अपडेट रोल आउट हो गया तो फिर वो ऑफिशियली अप्रैल तक चला जाएगा। O T update officially roll out होने में वन वीक का टाइम लगता है, तो फिर अप्रैल तक चला जाएगा एंड काफ़ी ज़्यादा लंबा टाइम हो जाएगा, तो ऐसा तो नहीं हो सकता। चांसेस है कि आपको जो है नेक्स्ट वीक, जो नेक्स्ट वीक आने वाला है उसी में Realme C2 में मार्च अपडेट मिल जाए। एंड अगर आपका कोई क्वेश्चन एंड डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, आपका छोटा भाई आपको रिप्लाई देगा, हंड्रेड परसेंट देगा। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके जाना, बिल्कुल लाइक करके जाना, Share कमेंट भी करके जाना। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good day, take care, bye bye.